Hi guys, welcome back to another video. मुझे पता है आपको capital reserve कैलकुलेट करने में दिक्कत होती है, पर अगर इस वीडियो में अगले 10 मिनट तुमने मुझे दे दिए तो यकीन मानो मोर देन 90% क्वेश्चन मात्र 10 सेकंड के अंदर तुम सॉल्व कर सकते हो और capital reserve का सटीक आंसर निकाल सकते हो। मैं सिर्फ कहने को नहीं कह रहा हूं, यहां पर आप सभी के सामने टोटल 1, 2, 3, 4, 5, ये 5 क्वेश्चन लेकर भी आया हूं, जिसको हम सब करेंगे capital reserve का कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद। तो देखते हैं जो मैं अगले 10 मिनट में आपको सिखाऊंगा क्या वो आपको समझ में आएगा और क्या उसकी मदद से एक्चुअल में आप खुद capital reserve को मात्र 10 सेकंड में कवर कर सकते हैं। यहां पर मैं बता रहा हूं कि भैया 90% क्वेश्चनों में जरूरत नहीं पड़ेगी। ये पेन अगर मैं जेब में भी रख दूं ना तो भी capital reserve कैलकुलेट कर सकता हूं, सिर्फ देखकर capital reserve कैलकुलेट हो जाएगा, ये गारंटी मैं दे रहा हूं, तो खुद करेगा। बस अगले 10 मिनट मेरे साथ लगना। हम शुरुआत करेंगे एक एग्जांपल से। देखो भाई क्या है, सीधी सी बात है कि मैच में खेलने का मौका शायद 2-4 बॉल ही मिले, पर प्रैक्टिस में घंटों लगाने पड़ते हैं। उसी प्रकार से चाहे आप क्वेश्चन 10 सेकंड में सॉल्व कर लो, पर उसके कॉन्सेप्ट को समझने के लिए 10 मिनट लगना लाजमी है। तो 10 मिनट मुझे दो, फिर देखो तुम्हारी लाइफ के कैसे मिनट और घंटे बचाते हैं। चलिए शुरू करते हैं with an example of a car. तो भैया मान लो एक बंदा है जिसका नाम है राम। क्या नाम है? राम। उसकी इच्छा करी कि भैया मुझे लेनी है एक बहुत शानदार सी चमकती हुई गाड़ी, क्योंकि उसकी अभी अभी लगी है नौकरी। उसकी नौकरी लगी मान लेते हैं करीब 50,000 रुपए महीना। कितनी उसकी नौकरी लगी है? 50,000 रुपीज पर मंथ। एक महीना, 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना, 6 महीना, साल भर वो कर लिया नौकरी। अब एक साल नौकरी करने के बाद उसकी जेब में है 2-4 लाख रुपए। बहुत बचाए उसने, क्योंकि उसकी ड्रीम गाड़ी जो थी ना वो आ रही थी करीब 8 लाख की। चलो 10 की पकड़ लो, 10 लाख की एक बहुत बेहतरीन चमकती हुई गाड़ी उसको लेनी थी। उसके पास खैर अभी पूरे पैसे नहीं थे, पर आधे पर्दे पैसे जरूर थे। अब वो उससे रुका नहीं गया, बोला एक साल मैंने मेहनत कर ली है, चलो गाड़ी लेकर आते। वो चला गया गाड़ी लेने के लिए। वहां गाड़ी लेने बैठा, प्राइस उसको पहले से पता था, सामने वाला उसको पता है क्या क्या फीचर है। वो बोला रुक मैं बताता हूँ क्या क्या फीचर है, एक साल से लगा पड़ा हूं उस गाड़ी के लिए मैं। चलो भाई रात तैयार हो गया। प्राइस आया एग्जैक्ट 10 लाख पे। सामने वाले ने पूछा पेमेंट कैश या कार्ड, वो बोला आधा दूंगा आधा बाद में समझेंगे, यानी ईएमआई पे हम गाड़ी ले लेते हैं। चलो भाई कहानी शुरू हुई। उसने कहा अभी मेरे से आप 4 लाख रुपए का चेक ले लो, यानी इस 10 लाख में से 4 लाख रुपए वो अपफ्रंट देने को तैयार हो गया।
ये करा दी उसने डाउन पेमेंट और उसने कहा कि गाड़ी मुझे दे दो। अब गाड़ी तो उसके पास आ गई, पर हर महीने की करीब बीस हजार रुपए की ईएमआई बंध गई आने वाले कई सालों के लिए। यानी हर महीने उस व्यक्ति को, यानी हमारे राम को बीस हजार रुपए चुकाने थे। गाड़ी लेकर वो घर आया, पहला महीना गया, फ्लेक्स मारा, बीस हजार रुपए पहली तारीख को निकल गए, पहली इंस्टॉलमेंट पेड। दूसरा महीना आया, फिर फ्लेक्स मारा, फिर बीस हजार रुपए गए। तीसरा महीना आया, चौथा महीना आया, पांचवा महीना आया, ऐसे करते करते दस महीने निकल गए। कितने महीने निकल गए? दस महीने। और दसवें महीने भी उसके बीस हजार रुपए कट गए। तो अगर मैं आपको पूछूँ कि भैया इन टोटल अब तक उसने कितना दिया, तो आप बोलोगे बीस हजार रुपए दस महीने तक दिए, यानी कि दो लाख रुपए की इंस्टॉलमेंट उसने चुका दी है। अब थोड़ा वो बोर हो रहा था गाइस। उसी समय आ गया कोरोना। पुरानी कहानी है ना, कोरोना आ गया। कोरोना आते ही सबसे पहले उसकी नौकरी पे पड़ी जोरदार लात। क्या हुआ? कोरोना आते ही उसकी नौकरी पे पड़ी जोरदार लात। सेविंग उसने सारी यहाँ उड़ा दी थी, महीने के बीस हजार वो उड़ा रहा था। अब पहली तारीख को उसकी जेब हो गई खाली, उसके पास कुछ नहीं बचा, फूटी कौड़ी नहीं थी, खाने के लाले पड़ रहे थे, गाड़ी के पैसे कहाँ से चुकाता। कंपनी बोली एक तारीख बीस हजार रुपए लाओ, एक तारीख बीस हजार रुपए लाओ। हमारा राम नहीं दे पाया। ये बीस हजार रुपए एरियर में चले गए, डिफॉल्ट में चले गए। कंपनी ने कहा आप नहीं चुका पाए हैं। उसने कहा भाई समझो थोड़ा, मैं अगले महीने चुका दूँगा, नौकरी का ट्राई कर रहा हूँ। बोले ठीक है हम समझ गए, चलो आगे बढ़ो। अगला महीना फिर आया, कंपनी ने फिर बीस हजार मांगे, राम ने फिर कह दिया भाई साहब अभी नौकरी नहीं लगी, एक महीना और मुझे दे दो। बीस हजार रुपए और बकाया। तीसरा महीना आया, कंपनी का माथा घूम गया, बोले क्या मजाक लगा रखा है, हम आते हैं पैसे लेने, तू कहता है नौकरी नहीं है। नौकरी नहीं थी तो क्यों ली गाड़ी, नौकरी नहीं थी तो किसने कहा तुझे कि जबरदस्ती में गाड़ी ले, मत लेता, अरे मत लेता, मरा जा रहा था क्या। कंपनी बोली अगर एक तारीख को तूने पैसे नहीं दिए तो मैं तेरी गाड़ी उठा लूँगा, अगर एक तारीख को तूने पैसे नहीं दिए तो ये गाड़ी भूल जाना। एक तारीख आई, पैसे नहीं दिए। कंपनी ने बोला बीस हजार और तूने नहीं दिए, भाड़ में जा, मुझे चाहिए भी नहीं। कंपनी वाले उसके पास आए और वो गाड़ी उठा के ले गए। वो थोड़ा रोता रहा, परेशान रहा। कंपनी ने बोला पंद्रह दिन और दे रहे हैं, पूरा पेमेंट चुका दो विद इंटरेस्ट, वरना भाड़ में जाना। कहाँ से चुकाता, नौकरी लगी नहीं रही थी। अब समझना खेल क्या हुआ है। खेल ये है कि दस लाख की गाड़ी थी, चार लाख रुपए उसने डाउन पेमेंट पे चुका दिए थे, दो लाख रुपए की ईएमआई वो चुका चुका था, बाकी बचे हुए एक्स वाई जेड जितने भी अमाउंट था वो उसने नहीं चुकाया। ठीक है, अपन मानते हैं इंटरेस्ट नहीं था, जीरो इंटरेस्ट पे ले ली मान लो। ठीक है, चार लाख रुपए नहीं चुकाए। अब उसके पास से दो चीजें चली गई, एक तो गाड़ी और ऊपर से वो छह लाख रुपए जो कि उसने गाड़ी के बदले दिए थे। सोच के देखो, छह लाख रुपए तो चले ही गए, ये डाउन पेमेंट भी गई, ये ब्याज भी गए, ओ इंस्टॉलमेंट भी चले गए। अब ना तो उसके पास गाड़ी है ना उसके पास पैसे हैं, क्योंकि छह लाख रुपए और चले गए। अब वो माथा पकड़ के बैठ गया। हम खैर हमारा मतलब राम से नहीं है, भाड़ में जान दो, क्यों नहीं बगैर चल मतलब ईएमआई पे कोई भी सामान, हमारा मतलब उस कंपनी से है। अब क्या कंपनी खुश है? जवाब होगा नहीं, कंपनी भी खुश नहीं है। बोलेगा क्यों नहीं है खुश? अरे देख सीधी सी बात है, कंपनी को चाहिए दस लाख रुपए। कितने चाहिए? दस लाख रुपए। कंपनी के पास अभी पड़े हैं छह लाख रुपए, दस चाहिए उसको तो। गाड़ी उसके पास खड़ी है, पर उसको गाड़ी से क्या मांझना, तो वो दिमाग लगाएगा, बोले क्या करें क्या करें क्या करें। वो बोलेगा इस गाड़ी को बेच देते हैं, इस गाड़ी को बेच देते हैं और मेरा जितना पैसा बकाया है वो पैसा मैं ले लेता हूं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट से ये सुन। ऐसा ही कंपनी ने किया। कंपनी ने एक बहुत बढ़िया से मैकेनिक को बनाया, बोले इसको चमका चमकू दे, हम इसको ऑक्शन कर देंगे, निकाल देते हैं इस गाड़ी को। अब मेरे को एक सवाल का जवाब देना, दो सवाल पूछूंगा एक एक करके। पहला सवाल, कंपनी जब ये गाड़ी बेचेगी तो वो कम से कम कितने पैसे मांगेगी? कंपनी कम से कम मिनिमम टू मिनिमम कितने पैसे मांगेगी? जल्दी बताओ कितने मांगेगी? आप बोलोगे सर कंपनी को टोटल दस लाख वसूल करने हैं इस गाड़ी से, छह कंपनी के पास आ चुके हैं, तो कंपनी कैसे भी करके एटलीस्ट ये कम से कम अमाउंट है, कंपनी बोलेगी इससे कम में तो मैं नहीं बेचूंगा क्योंकि मेरे को फायदा ही नहीं होगा। मेरे को फायदा तब होगा जब एटलीस्ट इस गाड़ी के मेरे पास चार लाख रुपए आए। गाड़ी सेकंड हैंड थी, पर हमारे राम ने उस गाड़ी को दुल्हन की तरह सजा, नई गाड़ी पहली वाली तो अच्छी बिकी। वो गाड़ी बिक गई सात लाख रुपए में। कितने में बिक गई? सात लाख रुपए में। कंपनी बोली मजा आ गया, कंपनी बोली मजा आ गया। अब मुझे एक सवाल का जवाब और दो, कंपनी को कितने का फायदा हो गया? कंपनी को कितने का फायदा हो गया? आप बोलोगे सर देखो राम से कंपनी ने इस गाड़ी के वसूले थे छह लाख रुपए, छह लाख रुपए तो आ गए थे, गाड़ी भी थी, गाड़ी बेच दी, सात और आ गई ये सेकंड पार्टी से। सर एक ही गाड़ी को दो बार बेचकर कंपनी ने तेरह लाख रुपए इकट्ठे कर लिए, जबकि गाड़ी एक्चुअल में थी दस लाख की। तो जो ये तीन लाख रुपए है ना, ये कंपनी को एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो गया है। क्या एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो गया है? कैसे? इस गाड़ी को दो बारी बेचकर। दस लाख की गाड़ी के बदले कंपनी ने तेरह वसूल कर लिए, तो ये तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा प्रॉफिट। सर ऐसे भी तो इसको निकाल सकते हैं ना कि कंपनी को कम से कम चार और चाहिए थे, कंपनी ने सात मांग लिए तो तीन लाख एक्स्ट्रा मिल गए, ऐसे निकाल लो ले भाई। अच्छा अब एक बात बताओ, ये जो पूरी कहानी मैंने आपको समझाई, क्या इस कहानी में आपको कोई दिक्कत हुई? मैंने जो भी आपको समझाया, ये तीन लाख रुपए का फायदा, इधर फायदा उधर फायदा, क्या आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हुई? अगर आपको इस कहानी में कोई दिक्कत नहीं हुई है तो ताली बजा दो, दस सेकंड के अंदर तैयार हो तुम सॉल्व करने के। क्या बोला मैंने? दस सेकंड के अंदर तैयार हो। कैसे? मैं आपसे पूछता हूँ, ये चार लाख रुपए, तीन लाख रुपए आपने कैसे निकाले? तो आप कितना आसानी से जवाब दोगे, सर पहली पार्टी से वसूले थे छह लाख, दूसरी पार्टी से वसूल लिए सात लाख, टोटल हो गए तेरह लाख। पहले राम से वसूले छह लाख, दूसरी पार्टी से वसूले सात लाख, टोटल हो गए तेरह लाख। गाड़ी की कीमत थी दस लाख, तीन लाख का फायदा, सीधा सीधा। पता है ये क्या है? ये कहलाता है capital reserve. क्या कहलाता है? Capital reserve. वापस इसी एग्जांपल को देख रहे हैं, अब की बार अपन लॉजिक पे आते हैं जो अपन देख रहे थे। This is the face value of share, this is the face value of share, this is the value of application, this is the value of allotment, this is the value of first call not paid. Application, allotment, first call. दस रुपए का शेयर मान ले, दस लाख का शेयर है, चार लाख का एप्लीकेशन, दो लाख का अलॉटमेंट, चार लाख का फर्स्ट कॉल। चार और दो छह मिल गए, नहीं मिले तो क्या चार। कंपनी ने वापस से उसको इशू करा दस लाख के शेयर को सात लाख रुपए में। देख लो, पहली पार्टी से छह लाख मिल गए, दूसरी से सात लाख मिल गए, बचे कितने? तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा हो गए। ये आपका capital reserve आ गया। एक क्वेश्चन मैं कराऊँगा। हमें बस दो चीजों के ऊपर ध्यान रखना है। पहला, पहली पार्टी से कितने पैसे वसूले, दूसरा, दूसरी पार्टी से कितने पैसे वसूले। आप इतना कर लो, काम खत्म हो गया, आप चुटकियों में कर लोगे। आप देखो मैं करके बताऊँगा एक क्वेश्चन, फिर अपन और चार क्वेश्चन करेंगे, है ना। देखो जैसे मैं एक क्वेश्चन पहले यहां लिखता हूं, पांच क्वेश्चन आपसे करवाने हैं तो पांच आपसे ही करवाएँगे, ठीक है। तो एक्स लिमिटेड एक कंपनी है, ठीक है, टीएस ग्रेवाल के क्वेश्चन होंगे इसके बाद सारे के सारे, जिसके शेयर की प्राइस है दस रुपए, दो चार चार, ठीक है। एक शेयर होल्डर है राम, जिसके पास है तीन सौ शेयर, ठीक है, इसने ये दे दिया, ये दे दिया, ये नहीं दिया, उसके शेयर को फोरफीट किया गया एंड रीइश्यू किया गया, कितने पे? Seven rupees fully paid up, मतलब दस रुपए का शेयर सात रुपए में दिया गया। अब जो ये क्वेश्चन मैंने लिखा है ना, इसमें और हमारे पिछले वाले एग्जांपल में एक रुपए का भी चेंज नहीं है। आपको ये निकालना है capital reserve में कितना आएगा। कैसे निकालेंगे देखो, बहुत आसान है। पहली पार्टी राम छह रुपए दे गई, दूसरी पार्टी सात रुपए दे गई, तेरह रुपए टोटल मिल गए, शेयर की कीमत दस रुपए, बचे तीन रुपए इंटू तीन सौ शेयर, आंसर आ गया नौ सौ रुपए, तुम्हारा capital reserve खत्म हो गया, खत्म capital reserve. कैसे भी कर लो, दूसरे तरीके से करोगे, दूसरा तरीका देखो, राम से ये मिल गया, बस ये और लेना है मुझे, ये चार रुपए रिसीव करने हैं कैसे भी करके, ठीक है ना, ये तो राम से मिल गया, ये चार रुपए रिसीव करने हैं, मैंने चार की जगह कितने रिसीव कर लिए, सात, लो बच गए तीन इंटू तीन सौ, ऐसे कर लो, जो तरीका तुम्हें सही लगे, काम हो गया। जो तरीका सही लगे उससे आंसर आएगा, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, बस तुम्हारे दिमाग में क्लियर। capital reserve का मतलब दस रुपए के शेयर के बदले कंपनी ने कितने रुपए एक्स्ट्रा ले लिए, जो एक्स्ट्रा अमाउंट है वो capital reserve में आ जाए। एक्स्ट्रा क्यों है? क्योंकि दो बार ही पैसा लिया, ध्यान रखना शेयर के, अगर दस रुपए के शेयर को पंद्रह में बेचा है तो पांच रुपए प्रीमियम है, उसको अलग रखेंगे, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं, ठीक है। दस रुपए के शेयर के आठ लिए हैं तो भाई दो रुपए डिस्काउंट दे दिया, तो पहली पार्टी से कितने वसूल है, बस ये ध्यान रखना है। क्लियर हो रहा है मेरा? जो नहीं मिला वही तो रिसीव करना है दूसरी पार्टी से, एक्स्ट्रा तीन रुपए एक्स्ट्रा हो गए, पहली पार्टी से छह रुपए, दूसरी से सात रुपए, बचे तीन रुपए। करके देखो question, let's try first question, here it comes. चलो करो। क्वेश्चन है, the directors of M limited resolved one मई, मैं नहीं बोलूंगा, चलो पहले तुम पढ़ लो, फिर मैं तुम्हें दस सेकंड में करके बताऊंगा, ठीक है ना। मैं नहीं पढ़ा क्वेश्चन, मेरी गर्दन इधर है, मैं नहीं देख रहा हूँ, तो नीचे और देख लेते हैं, इधर है मेरे सामने स्क्रीन तो, पर मैं नीचे देख रहा हूँ। सर आप ही ने बनाए होंगे क्वेश्चन, मैंने टीम को बोला था क्वेश्चन दे देना, उन्होंने दे दिए मेरे को, ठीक है। साइड हो जाऊं फिर बोलोगे देख रहे हो, नहीं देख रहा, ठीक है। चलो अब मैं क्वेश्चन देखता हूं, let's start. M limited resolve एक में दो हजार equity share of rupees ten each, seventy percent paid for non payment of the final call of rupees ढाई रुपए, are issued for छह रुपए पर शेयर, साढ़े तीन इंटू अट्ठारह सौ, ये आ गया आपका आंसर, खत्म। मैंने कुछ नहीं किया, ये आंसर, ट्राई कर लो, देख लो, देखे, देखो दस रुपए का शेयर है, साढ़े सात दे दिए, तो पहली पार्टी ने साढ़े सात दे दिए, दूसरी पार्टी से आपने छह रुपए वसूल कर लिए, सात और छह तेरह पॉइंट पांच माइनस शेयर की कीमत कितनी थी दस रुपए, कितना हो गया साढ़े तीन इंटू कितने शेयर, जो शेयर रीइश्यू करे बेटा उसको होता है, है ना, अट्ठारह सौ, काम खत्म हो गया।
ठीक है, चाहे दूसरा तरीका लो, for non payment of final call ढाई रुपए, ढाई रुपए रिसीव नहीं हुए हैं, ठीक है, तो कंपनी को ढाई रुपए और चाहिए बस, क्योंकि बाकी सब रिसीव हो गया, दस रुपए के शेयर में साढ़े सात रिसीव हो चुके हैं, बट ढाई रुपए रह गए। ठीक है, आपने उससे छह रुपए ले लिए, बचे साढ़े तीन रुपए, हो गया आंसर, साढ़े तीन इंटू अट्ठारह सौ, काम खत्म। कितना आसान है, बस आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए क्या है। एक और क्वेश्चन ट्राई करेंगे, चलो ठीक है। Hindustan Manufacturing Limited has total subscribe capital of दस lakh equity in equity share of rupees ten each, साढ़े सात कॉल्ड अप है, तो आप साढ़े सात पे ध्यान रखेंगे। फाइनल कॉल अब तक नहीं हुई है, अच्छा हो गई, and all allotment paid except ढाई रुपए इन रिस्पेक्ट ऑफ ढाई तो सौ शेयर, ठीक है, ये भी हो गया, सब हो गया। तो ढाई रुपए नहीं मिले, वही सिंपल वाला क्वेश्चन हो गया, ढाई रुपए नहीं मिले, कंपनी ने कितने पे, आठ रुपए पे रीइश्यू कर दिया। देखो भाई, तो आठ माइनस ढाई, साढ़े पांच रुपए एक्स्ट्रा मिल गए तेरे को। कितने कितने शेयरों के लिए भाई, खत्म हो गया, हो गया काम खत्म। देखो एक बार, पहली पार्टी से साढ़े सात मिल गए, दूसरी पार्टी से आठ मिल गए, सात और आठ पंद्रह पॉइंट पांच माइनस शेयर की कीमत कितनी है दस, साढ़े पांच इंटू सौ शेयर उसकी जेब में है, काम खत्म हो गया। खत्म हो गया क्या? खत्म हो गया क्या? हो गया ना, साढ़े पांच सौ का आ गया capital reserve. ठीक है जी, मैं कुछ नहीं बोल, मैंने नहीं किया है, तुमने किया है। ट्राई करोगे एक और क्वेश्चन, मजा आ रहा है, चलो एक और देखो, मजा आ रहा है ना तो इसको शेयर जरूर करना। चलो अच्छा क्वेश्चन, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन लिया अपन। Sunshine Limited issue twenty thousand equity share of rupees hundred each payable. अच्छा तुम कर लो पहले, मैं इधर देख रहा हूँ, I am looking downward. जमीन पहली बार देखी, इतना अच्छी लग रही है, सस्ती टाइलें लगाई तुम लोग। मैं भी पेड बैच लॉन्च करूं, महंगी टाइल लगाऊंगा। हाँ भाई हो गया क्या, सॉरी। ठीक है, बीस हजार equity share of rupees hundred each payable है पच्चीस ऑन, पहले लिख लेते क्वेश्चन को, पच्चीस ऑन एप्लीकेशन, पच्चीस on allotment and the balance on to call. ठीक है, क्वेश्चन पढ़ लिया। The company did not make final call, ये नहीं हुई तो छोड़ दो इसको, अभी शेयर पिछहत्तर का है। All the money duly received except the amount of the first call, ये नहीं मिला, ये नहीं मिला। अब ध्यान से देखना, जो मैं वो कर रहा था ना कि भाई जो नहीं मिला वही कंपनी लेगी, तो उसमें अब देखो, इसलिए मैं टेक्निकलिटी पे आता हूं। ठीक है, देखो कंपनी को कितने मिल गए, पचास मिल गए, पच्चीस नहीं मिले, पच्चीस अभी मांगे ही नहीं, तो जो मांगे ही नहीं वो मिल नहीं सकते। ठीक है, तो हमारे हिसाब से अभी दिमाग में शेयर पिचहत्तर का है। आप बस ये देखो रीइश्यू कितने पे किया है, ये रीइश्यू कर दिए कंपनी ने किसको, किसको किए, क्या नाम है इसका, मिस्टर मोदी। और भाई यार तुम मरवाओगे मेरे को, ठीक है, मिस्टर मोदी जी को नमस्कार सर, मिलता हूँ, ठीक है, ओके। रीइश्यू कर दिए हैं 75 पर शेयर फॉर सम ऑफ ले, कितना कैसे खतरनाक है मेरी टीम वाले, ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है, करेगा 10 सेकंड में, बहुत आसान है, इतना दिक्कत नहीं है। देखो अट्ठाईस हजार रुपए कंपनी ले रही है, कितने शेयर के, 400 शेयर के। तो क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि 70 पर रीइश्यू करा है, काम खत्म, ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखो शेयर 100 का नहीं है क्योंकि रीइश्यू 75 पे ही किया है, तो आप 100 को भूल जाओ, आप बस 75 ध्यान रखो। आ जाते अपनी कैलकुलेशन, 75 रुपए का शेयर है, 50 मिल गए, 25 नहीं मिले, ठीक है। पहली पार्टी से 50, दूसरी से 70, टोटल हो गए 120, माइनस शेयर की कीमत है 75 रुपए, तो कितना हो गया 25 और ये 45 इंटू 400, ये आपका आंसर हो गया। दूसरे तरीके से देखो, हाँ भाई 25 नहीं मिले थे, कंपनी को 25 और चाहिए थे, कंपनी ने 70 ले लिए, तो 70 माइनस 25 कर दो, 55 हो गया, ठीक 45 हो गया, इंटू 400। ऐसे पकड़ो, ऐसे पकड़ो, बात बराबर, ठीक है। मैंने ये क्वेश्चन क्यों रोक के कराया, क्योंकि आपको दो चीजें समझाना जरूरी था। पहला, इससे डरने की जरूरत नहीं, पर शेयर की वैल्यू निकालो। दूसरा, अगर कंपनी ने कोई कॉल नहीं किया है अब तक, तो उसको हम फोरफीचर के टाइम पे तो काउंट नहीं करेंगे, पर क्या रीइश्यू के टाइम पे हमको शेयर 75 का लेना है या 100 का लेना है, ये ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। अगर यहाँ 75 पर शेयर लिखा है तो 75 लिखो, फुल्ली पेड लिखा होता तो मैं मानता कि भाई 50 मिल गए, 50 नहीं मिले। फुल्ली पेड का मतलब कंपनी तो 100 रुपए मांग रही है, ठीक है। एक क्वेश्चन और करते हैं, इसी प्रकार का मजा आएगा। देखो नहीं समझ में आ रहा हो तो एक पुराना देख लेना। देखो भाई 150 share of rupees ten each premium चार, ठीक है प्रीमियम मिल गया, बाद में ध्यान दो। Non payment of allotment money including premium, premium तो नहीं मिला, कम बनाओ, ठीक है। आठ चार, तो ये हो गया तीन, ये लिखा हुआ है तुम्हारा पांच, कितने रुपए के, चार रुपए का प्रीमियम है ना, तो चार प्लस चार ऐसा है क्या, एक मिनट रुको, बारह, एक मिनट रुकना, क्या है ये, डेढ़ सौ शेयर, अच्छा रुपीज दस का है शेयर, ठीक है फिर ठीक है, मैं देखा कितने का शेयर, ठीक है दस का शेयर है, okay. Non payment of allotment ठीक है, ये हुई नहीं है अब तक, ये नहीं हुई। अब देखो भाई कंपनी को दो रुपए मिल गए, शेयर के चार रुपए नहीं मिले, तो कंपनी या तो चार इच्छा करेगी, ठीक है, पर इसने लिखा fifteen per share fully paid up, fully paid up मतलब भूल जाओ कि आखिरी कॉल नहीं हुई, ठीक है। तो देखो पहली पार्टी से कंपनी को कितने मिले, दो रुपए, दूसरी पार्टी से कंपनी को कितने मिले, पंद्रह रुपए नहीं मिले हैं सर, पंद्रह रुपए मिले नहीं मिले, क्यों, शेयर कितने का है, दस का, तो शेयर अगर दस का है तो ज्यादा से ज्यादा दस में बिक सकता है, पंद्रह में अगर बिका है तो वो प्रीमियम है, पंद्रह में अगर बिका है तो वो प्रीमियम है। तो आप प्रीमियम को शेयर की वैल्यू में काउंट नहीं करते, उसके लिए सिक्योरिटी प्रीमियम अलग से लिखते हैं। तो पहली पार्टी से मिले दो रुपए, दूसरी पार्टी से मिले दस रुपए, क्योंकि पंद्रह रुपए नहीं मिल सकते। तो दस की जगह पंद्रह मिले तो हमने कहा पांच प्रीमियम, शेयर के पूरे पैसे मिल गए। ठीक है, क्योंकि कंपनी पहले शेयर के पूरे पैसे लेगी, तो आप इसको बस पंद्रह काउंट नहीं करोगे, इसको दस काउंट करोगे। टोटल हो गए बारह माइनस शेयर की वैल्यू ये, तो टू इंटू डेढ़ सौ, तीन सौ रुपए आ गए। आप बोलो तो मैं इसकी एंट्री करा देता हूँ। अच्छा मुश्किल लग रहा हो क्वेश्चन तो मैं एंट्री करा देता हूँ। देखो भाई, equity share capital to share forfeiture to calls in arrear, पहले शेयर बंद करने की एंट्री, ठीक है। कितना पहला वो मिल गया था दो, तो डेढ़ सौ इंटू दो रुपए मिल गए, ठीक है। एरियर हो गया आठ रुपए का। शेयर की कीमत कितनी है, डेढ़ सौ शेयर आखिरी के, अ, चार रुपए नहीं मांगे तो शेयर की कीमत हो गई छह रुपए और प्रीमियम हो गया चार रुपए। शेयर दस का नहीं था, पर जब रीइश्यू करा तो कंपनी ने बोला भाई हम तो दस रुपए ही मांग रहे हैं शेयर के। तो देखो bank to equity share capital, अब शेयर तो फिक्स है ना, डेढ़ सौ इंटू दस ही आएगा, क्योंकि इसने बोला फुल्ली पेड अप, तो शेयर की कीमत दस है, तो मैक्स टू मैक्स यहाँ तो दस ही आएगा, पर इसने ले लिया पंद्रह रुपए, डिस्काउंट देने की जगह एक्स्ट्रा ले लिए, तो हम यहाँ छोड़ेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम डेढ़ सौ इंटू पांच का, ठीक है। अब आप सोच लो इतने हमने पहले पकड़ लिए थे जिनमें से डिस्काउंट देने की जरूरत ही नहीं पड़ी, तो हम लिखेंगे share forfeiture to capital reserve डेढ़ सौ इंटू दो। मजा आ रहा है, कितना आसान हो गया। थोड़ी सी लॉजिक्स पे आओ, आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। हमेशा ध्यान रखना premium should be separate, premium को हम कहीं काउंट नहीं करने वाले, ठीक है ना। चलो आखिरी क्वेश्चन, आखिरी है या ये हो गया, एक और है ना। चलो JCB limited forfeited 200 share of rupees 10 each at a premium of 2 per share for non-payment of allotment money of 3. The first and final call has not been made yet. ठीक है, तो इससे हम थोड़ा कैलकुलेशन कर लेते हैं। तीन चार वन प्लस टू, तो ये हो गया पांच और पांच रुपए मिल गए, ठीक है। Fifty percent of the forfeited share, चल चल ज्ञान मत दे, दो सौ की जगह सौ शेयर बोलना, फिफ्टी परसेंट आठ रुपए पर शेयर फुल्ली पेड, बहुत आसान है। तो पहली पार्टी से पांच रुपए मिल गए, दूसरी पार्टी से आठ रुपए मिल गए, टोटल हो गए तेरह माइनस दस, तीन रुपए इंटू सौ, तीन सौ रुपए आओ। ठीक है, fifty percent of forfeited share, दो सौ शेयर है तो फिफ्टी परसेंट मतलब सौ, सौ शेयर इशू कर। इसको दूसरे तरीके से देखो तो प्रीमियम कहीं काउंट नहीं करना, you should not consider premium in calculation. चार और एक पांच, पांच रुपए कंपनी को चाहिए थे और पांच रुपए मिल गए थे, पांच और चाहिए थे, कंपनी ने ले लिया आठ रुपए, तो आठ माइनस पांच तीन इंटू सौ, तीन सौ। कितना आसान है, समझ में आ गया? कोई दिक्कत? पांच क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिए और अब शायद आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ गया होगा कि भाई मैं तो कर लूंगा, कुछ भी हो जाए। तो अगर आ गया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। इस चैप्टर के नोट्स चाहिए मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक है। मिलता है आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। Till then BUSINESS STUDIES 5 मिनट के अंदर कवर करा रखी है इसी चैनल के ऊपर, उसको चेक जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, टिल then keep on watching.